Hello friends, welcome back to my YouTube channel AffinityBull. Money simplify life and we simplify trading. Five step price action trading secret. इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं Price Action को और वो कौन से पांच स्टेप हैं जिससे जिसको यूज़ करके आप Price Action को बहुत अच्छे से समझ पाएंगे और Price Action में कैसे ट्रेड करा जा सकता है, कैसे इसको ट्रेड करके हम अपनी ट्रेडिंग को प्रॉफिटेबल ट्रेडिंग में बदल सकते हैं। और आप ये भी सीखेंगे how to use price action in any financial market, चाहे क्रिप्टो का मार्केट हो, कमोडिटी मार्केट हो, Stock Market हो या ऑप्शंस ट्रेडिंग की बात आए तो। और अगर अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel, like button ज़रूर दबाएं, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी नया वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलते रहे। तो आइए स्टार्ट करते हैं five step price action trading secret के बारे में। तो ट्रेडिंग क्या है? ट्रेडिंग जब जब भी आप कर रहे हो, चाहे आप बिगनर हो या काफ़ी लंबे समय से आप ट्रेड कर रहे हो, तो हर एक ट्रेडर के दिमाग में एक क्वेश्चन आता है, हाउ और when getting into the trade. सबसे टफेस्ट काम यही होता है कि हमें कब और कैसे एंट्री करना है किसी को, किसी भी ट्रेड में। लाइक आप स्टॉक में करते हैं तो अगर कोई आप स्टॉक भी बाय करते हैं तो कब और कैसे बाय करना है, कब हमें प्रॉफिट लेना है, कब हमें एग्जिट करना है, ये सारे क्वेश्चंस एक ट्रेडर के दिमाग में आते हैं। तो उन्हीं सब चीज़ों के बारे में हम आज बात करने वाले हैं। आपने लाइक बहुत सारा कैंडलस्टिक भी पढ़ा होगा, बेरिश कैंडलस्टिक, बुलिश कैंडलस्टिक, बहुत सारी चीज़ें आपने सीखी भी होंगी, यूट्यूब पे काफ़ी सारा कंटेंट भी है और आपने कैंडलस्टिक patterns के बारे में भी पढ़ा होगा। लेकिन कभी-कभी होता क्या है, ये सारे पैटर्न्स चाहे कैंडल्स के हों चाहे कैंडलस्टिक पैटर्न हो, ये सारे जब आप सीख लेते हैं तो कभी-कभी एनालिसिस काफ़ी टफ हो जाती है या कॉम्प्लेक्स हो जाती है। आपको पता नहीं लगता कि कहाँ बाय करें, कब सेल करें, कौन सा पैटर्न बना हुआ है, चाहे वो डबल टॉप हो, डबल बॉटम हो, हेड एंड शोल्डर हो, कोई भी पैटर्न हो। और कभी-कभी आपके साथ ये भी होता होगा, जब भी आप बाय करते होंगे वहीं से प्राइस रिवर्स होके आपके बार-बार एसएल को हिट करता होगा और आपको लॉस होता होगा। तो उन्हीं सब चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये काफ़ी कंफ्यूजिंग इसलिए हो जाता है। आपने Price Action भी सीख लिया है, आपने कैंडलस्टिक भी सीख लिया, आपने कैंडलस्टिक पैटर्न भी सीख लिया, बहुत सारे इंडिकेटर सीख लिए, लेकिन कहीं ना कहीं आपको फ़ायदा नहीं हो पा रहा। तो मैं ये कहना चाहता हूँ, Price Action एक ऐसी थ्योरी है जो मार्केट में बहुत बेस्ट है, लेकिन बहुत सारे ट्रेडर्स को Price Action के बारे में पता ही नहीं होता कि एक्चुअल में Price Action क्या है। Price Action केवल पैटर्न को जान लेना नहीं है, Price Action केवल कैंडल्स को जान लेना नहीं है। Price Action अगर आप चाहते हैं कि आपको एज अ Price Action बहुत अच्छे से आए, ये स्टेप्स में डिवाइडेड है कि कौन-कौन से ऐसे स्टेप्स हो सकते हैं जिसमें हम Price Action करके एक अच्छा ट्रेडिंग कर पाएँ। तो हम एग्जाम्पल के तौर पे देखते हैं, ठीक है। लेट्स से आपने यहाँ पे बाय किया, ठीक है, ये आपने यहाँ पे बाय किया है और प्राइस ऊपर गया है, लेकिन आपने अपना प्रॉफिट नहीं लिया। जब वो नीचे आने लगा आपने यहाँ पे सेल कर दिया। तो हुआ क्या है, आपने बाय किया, साइकोलॉजी को समझिए, बाय किया है, प्राइस ऊपर गया, तो अब आपका क्या होता है, होप चालू हो जाता है, आप उम्मीद लगाने लगते हैं कि प्राइस और ऊपर जाएगा, मेरे को और प्रॉफिट होगा। बट जैसे ही वो वहां से रिवर्स होके नीचे आने लगता है, आप पैनिक कर जाते हैं और सेल हो जाता है। और उसके बाद आप देखते हैं प्राइस और ऊपर गया है, तो एट द एंड होता क्या है, आपकी पॉकेट खाली की खाली और रिग्रेट जो होता है वो काफ़ी होता है। ये टाइम कंज्यूमिंग और पैसा लाइक मार्केट क्या है, आपका पैसा भी ले रही है, टाइम भी ले रही है, तो बहुत फ्रस्ट्रेटिंग हो जाता है। इसलिए हमेशा ट्रेडिंग एक प्रोसेस से चलता है, एक पैटर्न होता है जिसको हमें फॉलो करना होता है। तो अगर आपके पास एक ऐसा तरीका आ जाए कि किस तरह से एनालाइज करना है और कब ट्रेड में जाना है, कब ट्रेड से प्रॉफिट लेना है, कब हमें एसएल निकालना है, तो जाहिर सी बात है आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन जाएंगे। तो उसी के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है जिसमें हमें पांच स्टेप्स को फॉलो करना है। ये पांच स्टेप्स अगर आप Price Action को समझना चाहते हैं, यही पांच स्टेप आपको फॉलो करने हैं, जिसमें पहला स्टेप होता है Trade Setup. कोई भी आप ट्रेड लें, चाहे आप कैंडलस्टिक पैटर्न को देख के ट्रेड ले रहे हो या इंडिकेटर बेस्ड ट्रेड ले रहे हो, कैसे भी ले रहे हो, तो सबसे पहले आपके पास एक सेटअप होना चाहिए, ठीक है। तो इस एग्जाम्पल में मैंने लिया हुआ है, पहला है Trade Setup, जो पहला स्टेप होता है five step, five step action में, ठीक है। तो इसमें क्या है, the setup is basic condition that need to be present in order to even consider. अगर आप किसी ट्रेड को लेना भी चाह रहे हैं, चाहे बाय करना चाह रहे हैं, चाहे सेल करना चाह रहे हैं, तो उस पर्टिकुलर ट्रेड में उसका सेटअप होना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो हम एग्जाम्पल के तौर पे बात करें, if you are a trend following trader then a trend needs to be present. तो अगर आपको ट्रेंड पता है, तीन तरह के ट्रेंड होते हैं, एक अप ट्रेंड होता है, डाउन ट्रेंड होता है और साइडवेज ट्रेंड होता है। तो अभी जिस हिसाब से आप देख रहे हैं तो ये एक तरह का डाउन ट्रेंड है। मार्केट एक हाई लगाती है, एक लो लगाती है, फिर एक हायर लो लगता है, एक लोअर लो लगता है, एक हायर लो लगता है, एक लोअर लो लगता है। अगर आपको डाउ थ्योरीज के बारे में जरा सा भी पता है तो इसको हम बोलते हैं डाउन ट्रेंड, क्योंकि प्राइस नीचे आता है फिर एक हाई जाता है, लेकिन वो वाला हाई प्रीवियस हाई को ब्रेक नहीं करता है, इसीलिए हम इसको बोलते हैं हायर लो। फिर जब मार्केट नीचे आता है तो प्रीवियस लो से नीचे क्लोज होता है, तो इसीलिए हम इसको बोलेंगे लोअर लो। तो ये जो पैटर्न है इसको बोलेंगे डाउन ट्रेंड, यानी हमारे पास सेटअप आ गया डाउन ट्रेंड का, ठीक है। अगर आपको इंडिकेटर बेस देखना है तो मार्केट में ये कहा जाता है अगर प्राइस 200 मूविंग एवरेज के नीचे है तो हम उसको as a down trend consider करते हैं हमेशा, ठीक है। तो पहला सेटअप आपको क्या चाहिए होता है, Trade Setup. तो डाउन ट्रेंड में आप बाय नहीं करेंगे, बाइंग आपको पैसा नहीं देगी। आपको पैसा डाउन ट्रेंड में कहाँ कमा सकते हैं, सेल करके कमा सकते हैं, शॉर्ट करके कमा सकते हैं, ठीक है। दूसरा स्टेप होता है फाइव स्टेप में द ट्रेड ट्रिगर। अब आपको पता है कि आपने ट्रेड सेटअप समझ लिया है, या तो डाउन ट्रेंड है, अप ट्रेंड है, साइडवेज है, ठीक है। आपने ये समझ लिया है कि अभी मार्केट क्या है, डाउन ट्रेंड में है। अब सेकंड पॉइंट होता है कि ट्रेड ट्रिगर। आप डाउन ट्रेंड में हैं, आप कभी भी सेल तो करेंगे नहीं। एक ऐसा इवेंट या एक ऐसा पॉइंट आपको चाहिए होगा जहां पे आप सेल कर सकें। You need a precise event that tells you now is the time to trade, यानी प्राइस उस लेवल पे आए जहां पे आप सेल कर सकते हैं, ठीक है। तो सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है आपका, द ट्रेड ट्रिगर। ट्रिगर कहां होगा ट्रेड, ठीक है, इसको देखते हैं। ये एक तरह का रेजिस्टेंस और कंसोलिडेशन फेस है यहाँ पे कि मार्केट पहले भी यहां तक गया था, उसके बाद फॉल किया था। तो As a price action trader आपको ये सोचना है अगर प्राइस यहाँ पे नेक्स्ट टाइम आएगा तो मेरे को यहाँ से सेल करना है, ठीक है, रेजिस्टेंस और रेजिस्टेंस या किसी भी कंसोलिडेशन फेज पे, ठीक है। और यहाँ पे आप एक और चीज पहचान सकते हैं, कैंडलस्टिक। कभी भी प्राइस रेजिस्टेंस के आसपास आएगा ना तो आपको ब्लाइंडली सेल नहीं करना है, वहां पे एक बेयरिश कंफर्मेशन के साथ आप हमेशा ट्रेड लेंगे। तो यहाँ पे हम कैंडलस्टिक पैटर्न का यूज कर सकते हैं। यहाँ पे क्या है, एक दोजी कैंडल हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। दोजी कैंडल क्या बताता है, मार्केट में अनडिसीजन को बताता है कि यहाँ पे मार्केट जो मेकर्स हैं, चाहे बायर हो सेलर हो, क्योंकि आपको पता है मार्केट बाइंग और सेलिंग से चलता है। यहाँ पे डिसाइड ही नहीं हो पा रहा कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। जैसा कि हमें पता है कि ये एक तरह का रेजिस्टेंस जोन है, ये क्या है, एक तरह का रेजिस्टेंस जोन है और मार्केट डाउन ट्रेंड में है। तो ट्रेड क्या है, कोई भी ट्रेडिंग क्या होती है, प्रोबेबिलिटी पे चलता है, वो निश्चितता पे नहीं चलता है, यानी सर्टेनिटी पे नहीं चलता है। प्रोबेबिलिटी किसकी हाई है कि प्राइस यहां से आके नीचे गिर सकता है, उसकी प्रोबेबिलिटी ज्यादा है। तो आपने क्या किया कि ये दोजी मेरे को यहाँ पे देखने को मिल रहा है, आपने ये डिसाइड किया अगर इस दोजी का लो ब्रेक होगा तो मैं सेल करूंगा, ठीक है, या सेल करूंगी। तो पहली कंडीशन क्या थी, रेजिस्टेंस के पास प्राइस आए या प्रीवियस हाई के पास प्राइस आए, ठीक है। सेकंड कंडीशन इसी में क्या होगी, आपने दोजी कैंडल भी देख ली, ठीक है। तो ये होता है ट्रेड ट्रिगर कि किस पॉइंट पे आपको बेचना है। और आप यहां से ये देख सकते हैं क्योंकि यहाँ की प्रोबेबिलिटी है कि प्राइस यहाँ से आप प्रिडिक्ट कर रहे हैं, आप एक तरह का अनुमान लगा रहे हैं कि प्राइस यहाँ से नीचे जाएगा। और थर्ड इंपॉर्टेंट स्टेप होता है Stop Loss. अगर आप ट्रेडर हैं या ट्रेडिंग करने वाले हैं या सीख रहे हैं तो हमेशा एक चीज ध्यान रखिए, Stop Loss बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि आपने किसी ट्रेड को या तो बाय किया या सेल किया तो Stop Loss का लगाना बहुत जरूरी है, ताकि आपको Stop Loss एक मेजर लॉस से बचाता है। लेट से आपने यहाँ पे सेल किया और आपने Stop Loss अपना रेजिस्टेंस फेस के थोड़ा सा ऊपर रखा है। The risk on the trade must also be manage with the stop loss order. कि आपने लेट से आपने ये प्रोबेबिलिटी लगाई थी कि मार्केट यहाँ से नीचे जाएगा, but in case some good news या मार्केट में कुछ ज्यादा बाइंग हो रही है उसके कारण से यहाँ से मार्केट ऊपर चला जाता है, तो आपका एक ऐसा Stop Loss होना चाहिए जो आपको मेजर लॉस से बचा सके, ठीक है। थर्ड इंपॉर्टेंट होता है Price Action के फाइव स्टेप में Stop Loss, कि आपको कोई भी ट्रेड अगर आपने ले लिया है तो उसका Stop Loss आपको पता होना चाहिए कि आपको Stop Loss कहाँ रखना है। और फोर्थ स्टेप होता है price target, how much risk you are prepared to take for how much potential reward. आपने कोई चीज सेल या बाय करी है, ठीक है, तो आपको उसका प्रॉफिट यानी रिवॉर्ड आपको पता होना चाहिए कि प्राइस कहाँ तक जाएगा कि मैं इसको स्क्वायर ऑफ करके प्रॉफिट घर लेके जाऊं, ठीक है। तो आपको ये चीज़ पता होना चाहिए। तो हम price target कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो हमेशा कोई भी ट्रेड करेंगे तो price target कैलकुलेट करने का एक बहुत ही बेसिक और बहुत सिंपल तरीका होता है support and resistance, using support and resistance. अब आपको पता है डाउन ट्रेंड में आप लोग को सेल करना है, तो हमेशा जब भी आप सेल करेंगे, जब प्राइस नीचे जाएगा तो जितने भी नीचे सपोर्ट के एरिया होंगे ना, ठीक है, उन एरियाज पे अपना आप टारगेट सेट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस नहीं पता तो मैंने अपने प्लेलिस्ट में एक वीडियो डाल रखा है सपोर्ट रेजिस्टेंस के रिगार्डिंग, आप जाके वहां पे भी पढ़ सकते हैं। तो आपने सेल कर दिया और आपको पता है जैसे ही सपोर्ट एरिया वन या सपोर्ट एरिया टू के पास आएगा, ठीक है, अपनी रिस्क एपेटाइट के अकॉर्डिंग आप या तो सपोर्ट एरिया वन पे अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं या सपोर्ट एरिया टू के पास। तो फोर्थ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप होता है फाइव स्टेप प्रोसेस में, द price target, कि हमें टारगेट कहाँ रखना है। अब आपने क्या-क्या सीख लिया अभी तक? आपने सीख लिया कि Trade Setup, आपको सेटअप पता लग गया था डाउन ट्रेंड है, आपको ये भी पता लग गया कि किस पॉइंट पे आपको सेल करना है, और आपको थर्ड स्टेप में ये भी पता लग गया कि आपने सेल कर दिया, अब Stop Loss कहाँ रखना है। आपको फोर्थ स्टेप में ये भी मैंने बता दिया है कि price target हमें कैसे रखने होते हैं, ठीक है, using support and resistance area. Fifth बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप होता है द reward to risk, कि आपका रिस्क कितना है, आपका रिवॉर्ड कितना है किसी भी ट्रेड में। अगर आप बिगिनर हैं या आप प्रोफेशनल ट्रेडर हैं, काफ़ी लंबे टाइम से आप ट्रेड कर रहे हैं, तो ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी होता है ट्रेडर के लिए कि आप कितना Stop Loss देख सकते हैं और कितना अपने ट्रेड में टारगेट आप देख सकते हैं, ठीक है। कहने का क्या मतलब है, लेट्स से आपने यहाँ पे सेल किया और अगर प्राइस नीचे जाएगा तो आपको 300 का प्रॉफिट होगा, और अगर इनकेस प्राइस ऊपर गया तो आपका Stop Loss हिट हुआ, आपने 100 रुपए का लॉस में मार्केट को काट दिया। तो इसमें आपका रिस्क रिवॉर्ड कितने का हो गया, थ्री इज टू वन का। आपने एक ट्रेड लिया है और आपका रिस्क रिवॉर्ड कितने का है, थ्री इज टू वन का, यानी आपके पास अगर आपकी ट्रेड सही गई तो आपके पास थ्री हंड्रेड रुपीज आए, आपकी ट्रेड गलत गई तो हंड्रेड रुपीज का आपको लॉस हुआ। लेट्स से हम मान के चलते हैं आपको हंड्रेड रुपीज का लॉस हो गया इस ट्रेड में, आपने नेक्स्ट ट्रेड लिया उसी कंडीशन में थ्री इज टू वन में, अब आपको प्रॉफिट हो गया है, तो अब आपको प्रॉफिट कितना हुआ है थ्री हंड्रेड का, लेकिन पहले ट्रेड से लॉस कितने था हंड्रेड का, स्टिल आपके पास टू हंड्रेड का प्रॉफिट बचेगा। तो हमेशा आप कोई भी ट्रेड लें तो रिस्क रिवॉर्ड में ही लें, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज होती है रिस्क रिवॉर्ड को मैनेज करना, ठीक है।
The profit potential is greater than 3 times the risk. तो अगर अभी तक आपने हमारी इस वीडियो से कुछ भी सीखा हो तो वीडियो को डेफिनेटली लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ढेर सारा प्यार इस चैनल को देते रहें, वीडियोस देखते रहें और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबाएं ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलती रहे। अगर आप किसी भी टॉपिक पे कोई भी वीडियो चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं नेक्स्ट टाइम उसी टॉपिक पे वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। Thank you guys for watching this video.